स्रीमति बिपलोट हाकुर जी मानिये उपधैक जी धन्यवाद मैं ये राश्पत्री के अभिवाशन पर धन्यवाद प्रस्ताव के लिए खड़ी हुई हूई पर मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं धन्यवाद किस बात का करूँ कहां से शुरू करूँ मुझे लगता है आप अब चुप रहिए मुझे लगता है बैट कर इंटर्वियन न करें मुझे लगता है कि एक कुछल गरहनी एक अपना ट्रंक उसको पेंट करके अपनी पुरानी चीज़े उसमें डाल देती है यही सभी भाशन में है कुछ नया नहीं है वो ही उजवला है वो ही दीन दियाल है और वही पे जो है मिशिन की बाते हो रही है बेरोसगारी की कोई बात नहीं है महंगाई की कोई बात नहीं है क्योंकि इनको उसकी चिंता ही नहीं है ये नौजवानों के लिए कुछ करना ही नहीं चाहते आज विद्यार थी जो पूरे देश में जंडा लेके खड़े है उनको अपने भविशे का फिकर है कि हम डिगरी तो ले लेंगे पर नौकरी कहां से लाएंगे परीबी की रिखा से नीचे देखे तो लोगों का हुआ है अरे आज यहां बैठे हुए हो हवाई जहाजों में चलते हो और उन में चलते हो किस ने दिये किस ने बनाए आई स्कूल कॉलेज उनिवर्सिय किस ने बनाए आई आई टी किस ने बनाए एमेमेटी किस ने बनाए ज कोशिश की है और कुछ नहीं किया है मास वही करो आज आप लोग आज आप लोग इस देश को इस तरह से बाढ़ना चाहते हैं कुछ नहीं है ना महिलाओं के लिए है आज पूरी महिलाओं जो है इस चिंता में हैं कि हमारा भविश्य ठीक है हम सुरक्षित है वहाँ उनको कुछ दिया नहीं जा रहा और मैं ये कहना चाहूंगी कि मैं पूछना चाहती हूं क्योंकि आप बहुत इत्यास के बगए है महम्मद गौरी को किसने बुलाया था किसने कहा था दिली में आकमरन करने के लिए कौन जैचंद था कौन जैचंद था महराना परताब जब हलदी की घाटी में लड़ रहे थे किस राजाय ने उसकी मदद की अकमर के किलाप में बैठ जाए बैठ बैठ चुप करके बैठो सुना प्लीज आप चियर को एडिरस करें मैडम प्लीज इस तरह की भासा ये एक भील जाती के लोगों ने महराना परताब का साथ दिया अहिंसा का पार्ट बढ़ाया, आप क्या जाने अहिंसा, जो लाठी लेके तो ट्रेनिंग देते हैं, आज लाठी की जगा बंदूर और रिवालवर आ गए है, और हमने सिखाया आपको अहिंसा, आपने सिखाया है जन्तों को हिंसा, नफरत, और प्लीज, आप अप चेर को अपधियक जी देश-द्रोही की भी परिभाशा पूछना चाहती, क्या है देश-द्रोही की परिभाशा, किसको देश-द्रोही कहते हैं, मुझे याद है, जब कॉम्मिनिस पार्टी ने भारत की अजादी को नहीं माना था, चार साल के लिए बेन कर दी ती, लेकिन उनको देश-द्रोही नहीं कहा था नहरू ने, सरकार ने देश-द्रोही नहीं कहा था, पंडित नहरू के खिलाफ, लोकसबा में बाचबाई जी बोलते थे, उनको देश-द्रोही नहीं कहा था, आज कोई भी आपके परधान मंतरी के खिलाफ, आपके ग्रेम मंतरी के खिलाफ, उनकी नीतियों के खिलाब बोले, वो देश्ट रोही हो गया है, उनको जेल में डाल दो, उनको फकर लो, छेस साल के बच्चों को भी नहीं आप तो छोड़ रहे हैं, आप क्या करेंगे, आपके पास कोई, आपके पास ना तो कोई कर्यकरम है, ना आपके पास भारत के लिए क कुछ नहीं है, केवल एक सोच है कि कैसे इस देश को तोड़ा जाए, सतर साल में अग्पाद्याग जी हमने पाकिस्तान का इतना नाम नहीं लिया था, जितना ये छे सालों में ले रहे हैं, हमारी महानाइका ने पाकिस्तान के दो हिस्से कर दिये थे, बांट दिया था, और ये आज पाकिस्तान के नाम से ड्रा रहे हैं, और वैसे कहते हम बहुत मजबूत हैं, हर बात के लिए पाकिस्तान, हर बात के लिए पाकिस्तान, क्यों भई, क्या है वो, आपका कुछ लगता है, हाँ, जरूर लहौर में, लहौर में जरूर ब्रयानी खाने गए थे, कांग् चाहूंगी, मैं ये कहना चाहूंगी, कि इस भारत को मत तोड़िये, बड़ी मुश्किल से पटेल, नहरू ने कठा किया है, आप तोड रहे हैं, आप नहीं कहते हैं, आप तोड रहे हैं, इसका विभाजन कर रहे हैं, लोगों को बांड रहे हैं, आप चेर को एड्रेस करें, आपस वह मैं मैं जो उनको रैशी नहीं करेती JIMी मैं उनको समझती हैं कुछ नहीं हूँ वह ही कुछ नहीं जिनको बोलने की सबज़ नहीं है, उनसे क्या बात करनी है मैं तो यह कह रही हूँ इस देश को मत बांगिए इस देश के टुकडए मत कीजिए नफरत मत फिलाईए भेंजी चुप रही अपनी बारी में बोल ले ना जो बोलना होगा अब चुप करके बैठी रही है अब देश के टुकड़े मत कीचिए आज जो हम इस थे आपका इसी सी ए ने आज जो आपका एक ही देश था पाकिस्तान आपसे नरास चाहिना आपको कुछ नी समझता नेपाल भी आपसे खफा हो गया है और बंगला एक बंगला देश था बंगला देश था जिसको भी आपने इसे नरास कर दिया आज वो भी सोचने उसके चार मंद्रियों ने अपना प्रोग्राम कैंसल किया एक उसमें कि इस देश में ऐसी बाते हो रही है इतना ज्यादा आप कहते हैं कि यूनियन यूर्पिन यूनियन को हक नहीं है बोलने का प्रस्ताव लाने का तो उनके एमपी क्यों ले आये थे उनको कश्मीर क्यों ले गये थे आपने खुद उनको इन्वाइट किया है आपने खुद इसको इंडरनेशनल बनाया है आपने खुद इनको दूसरे लोगों को इसके उपर दखल देने के लिए बुलाया है और उने नहीं बुलाया जब तक हमारी सरकारे थी किसी के हिम्मत नहीं पड़ती थी हमारे देश की तरफ देख ले आप लोगों ने किया है ये सब अपनी कर्तूतों को छुपाने के लिए उन लोगों की मदद ले रहे हैं आपके पस कोई प्रोग्राम नहीं है आपके पस कोई कार्यकरम नहीं है केवल एक कर्म है कि कोली से उड़ा दो जी मार दो जी ख़़ा दो जी यही आपकी एक तरफ देए यही आप करने जा रहे हैं इसलिए मैं आप लोगों से कहती हूँ कि इस देश को मत बांटिये इस देश की एकता को बढाए रखिये इस देश में जो भी यहाँ है आज वो सदियों से रह रहे हैं अब ही नहीं आए हैं अब पाकिस्तान और बंगला देश अरे वो तो है इसलामिक अड्रेश उनके बारे में क्या बोलना है हम तो सेकुलर हम तो धर्म को मानते हैं किस धर्म की बात आप करते हैं किस राम की बात करते हैं जिसने अपनी मर्यादा को रखने के लिए जंता की बाते सुझी थी उस जंता की बात सुनके उसने सीता को बन्वास भेज दिया और आप लोग बात तक नहीं करना चाहते हैं किस राम राजय की बात करते हैं किसको पूझते हैं मंदिर बनाईए जरूर बनाईए लेकिन उनके अधर्शों को भी मानिए उनकी बताई हुई बातों को भी मानिए सिर्फ केवल कहने से बात नहीं बनती है इसलिए मैं यही कहूंगी कि इस देश को मत बांटिये एक रहने दीजिए यह नफरत मत खिलाइए यह आपके लिए भी और हमारे लिए भी बहुत है यही आप करने जा रहे हैं इसलिए मैं आप लोगों से कहती हूँ कि इस देश को मत बांटिये इस देश की एकता को बनाए रखिए इस देश में जो भी यहां है आज वो सद्धियों से रह रहे हैं अब ही नहीं आए हैं अब पाकिस्तान और बंगलादेश अरे वो तो है इसलामिक अड्रेस उनके बारे में क्या बोलना है हम तो सेकुलर हम तो धरम को मानती हैं किस धरम की बात आप करते हैं किस राम क की बात करते हैं जिसने अपनी मर्यादा को रखने के लिए जन्ता की बाते सुझी थी उस जन्ता की बात सुनके उसने सीता को बन्वास भेज दिया और आप लोग बात तक नहीं करना चाहते हैं किस रामराजय की बात करते हैं किसको पूझते हैं मंदिर बनाईए जरूर इसलिए मैं यही कहूंगी इस देश को मत मांटिये एक रहने दीजिए ये नफरत मत लाइए ये आपके लिए भी और हमारे लिए भी बहुत है